नब्बे के दशक की मशहूर अभिनेत्री Sushmita Sen के बारे में कौन नहीं जानता। इन्होंने नब्बे के दशक में बॉलीवुड इंडस्ट्री में कई सुपरहिट फिल्में दी हैं और एक बेहतरीन अभिनेत्री के साथ साथ मिस यूनिवर्स भी रह चुकी हैं। इन्होंने अपनी दमदार एक्टिंग से लाखों करोड़ों लोगों को अपना दीवाना बनाया है। दोस्तों, आप Sushmita Sen के बारे में सब जानते हैं, लेकिन क्या आप इनकी खूबसूरत बेटियों के बारे में जानते हैं? कौन है, क्या करती हैं, कैसी दिखती हैं? तो अगर आप भी इनकी बेटियों के बारे में जानना चाहते हैं तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। सुष्मिता का जन्म उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ पचहत्तर को हैदराबाद के आंध्र प्रदेश में हुआ था। इन्होंने वायुसेना गोल्डन जयंती संस्थान नई दिल्ली स्कूल से अपनी पढ़ाई कंप्लीट की और ग्रेजुएशन दिल्ली यूनिवर्सिटी से कंप्लीट की। अपने अभिनय करियर की शुरुआत मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने के बाद हिंदी फिल्म दस्तक से बॉलीवुड में कदम रखा, जिसके बाद इन्होंने बीवी नंबर वन, आंखें, Main Hoon Na, Sirf Tum और Maine Pyaar Kyun Kiya और बेवफा जैसी सुपरहिट फिल्मों में काम किया। इन्होंने हिंदी फिल्मों के साथ साथ तमिल फिल्मों में भी काम किया। अगर बात करें इनकी बेटी की तो इनकी दो बेटियां हैं, Renee Sen और Alisah Sen. बता दें कि Sushmita Sen की ये अपनी असली बेटियां नहीं है, क्योंकि सुष्मिता अभी भी कुंवारी हैं। Sushmita Sen ने इन दोनों को अडॉप्ट किया है, लेकिन सुष्मिता इन दोनों को बहुत प्यार करती हैं और इनके साथ ज्यादा टाइम बिताती हैं। हाल ही में खबर आई कि सुष्मिता ने फैसला किया था कि जब उनकी बेटियां बीस साल की हो जाएंगी तो वो उनके रियल पेरेंट्स से मिलवाएंगी। तो दोस्तों, आपको Sushmita Sen की बेटियां कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसी वीडियो के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।